हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम रीजनिंग के मिसिंग नंबर वाले क्वेश्चन करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर एक बॉक्स दे रखा है और इसमें एक नंबर मिसिंग मिसिंग है, ठीक है, जो रेड कलर का क्वेश्चन मार्क बना है, ये हमें बताना है यहाँ पर क्या आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इसमें रिलेशन देखना पड़ेगा कि क्या रिलेशन है इन नंबर्स में, तभी आप ये क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको डायरेक्टली यहाँ नीचे दिख रहा होगा जो नीचे वाले नंबर हैं, ठीक है, यहाँ पर 49 है, यहाँ पर 64 है, यहाँ पर 169 है, और ये तीनों नंबर किसी ना किसी नंबर के स्क्वायर होते हैं। 49 जो है वो 7 का स्क्वायर होता है, 68 जो है वो 8 का स्क्वायर होता है, और वन सिक्स वन सिक्सटी नाइन जो है वो किसका होता है, 13 का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो देखिए 7 का स्क्वायर है तो 7 का स्क्वायर कैसे आया, अगर मैं इन तीनों नंबर को जोड़ दूँ, one plus four plus two, अगर इन तीनों को जोड़ दूँ तो हमारा सात आएगा, ठीक है, कितना है, सात आएगा, और सात का स्क्वायर किया तो फोर्टी नाइन। इसी तरीके से सेकंड में भी सेम रिलेशन बन रहा है, four plus two plus two eight, eight का स्क्वायर हो गया एट हमारा सिक्सटी फोर, और सेम थर्ड में भी हमारा सेम रिलेशन होना चाहिए, ठीक है। तो हमारे पास कितना है, थर्टीन का स्क्वायर, तो पाँच और तीन आठ हो गए, ठीक है। तेरह बनाने के लिए आठ में कितना और जोड़ना पड़ेगा, पाँच जोड़ना पड़ेगा, जब जाके ये तेरह बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह हमारा आंसर आएगा option number C five. Question number second देखते हैं। अब इसमें भी हमारा मिसिंग वाला ही क्वेश्चन है ये, तो इसमें रिलेशन देखते हैं। रिलेशन के लिए हमें देखना है, सबसे पहले आपको ये चीज़ याद रखनी है कि रिलेशन आप या तो इस तरीके से देखोगे या फिर इस तरीके से देखोगे, ठीक है। यहाँ पर जो बड़े नंबर हैं, ठीक है, बॉक्स में जो आपको सबसे बड़े नंबर दिख रहे हैं मोस्टली उन्हीं में रिलेशन बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो बड़े नंबर हैं आपके 65, 20 और 45 है, ठीक है। तो अब देखते हैं इनमें क्या रिलेशन बन रहा है ऊपर वाले नंबरों से। तो 5, 6 और 7 है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर क्या बन रहा है, 65 बन रहा है। तो 65 कैसे बन सकता है देखते हैं। अब देखिए 7 और 6, अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं, इन दोनों को क्या कर दूं, ऐड कर दूं, 7 और 6 को अगर मैं ऐड करूं तो हमारा कितना आएगा, 13 आ जाएगा, और ऊपर वाला जो नंबर है 5 उससे मल्टीप्लाई कर दूं तो 13 को 5 से करा तो पैंसठ आ जाएगा, ठीक है। ये तो फर्स्ट में बन रहा है, क्या सेकंड में भी अप्लाई हो रहा है। 3 और 2 को जोड़ देंगे, 3 और 2 को जोड़ा तो हमारा कितना 5 आ गया, और ऊपर वाले 4 से गुना कर दिया, तो ये वाला रिलेशन भी यहाँ बन रहा है, ठीक है। तो सेम रिलेशन आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। यहाँ पर कितना है आपका, नीचे 45 है, मतलब 9 को हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि हमारा 45 आ जाए, ठीक है। तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, ये करना पड़ेगा आपको फाइव से, ठीक है। फाइव और फाइव बनाने के लिए फोर में आपको क्या ऐड करना पड़ेगा, वन ऐड करना पड़ेगा, तो क्वेश्चन मार्क की जगह आंसर आ जाएगा option number first. Question number third देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमें बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा नंबर आएगा, ठीक है। हमें चार ऑप्शन तो दिए हुए हैं, तो सबसे पहले हमें इसमें रिलेशन फाइंड करना पड़ेगा कि क्या रिलेशन बन रहा है, ठीक है। तो हम रिलेशन देखते हैं किस तरीके से बन रहा है। या तो रिलेशन हमारा ऊपर वाले में बन रहा होगा या नीचे वाले में बन रहा होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ट्वेंटी एट है, यहाँ पर फोर्टी एट है, ठीक है। अगर मैं इन दोनों को माइनस कर दूँ, मतलब कि फोर्टी एट में से माइनस करा ट्वेंटी एट, तो हमारे पास ट्वेंटी आ जाएगा। और मिडल वाला नंबर जो है सिक्सटी है, और सिक्सटी बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थ्री से, तब जाके ये सिक्सटी बन जाएगा। अब देखते हैं क्या यही वाला रिलेशन हमारा नीचे वाली लाइन में भी अप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो हमने क्या करा, सेवन में से फाइव माइनस करा, कितना आ गया, टू आ गया, और इसको मल्टीप्लाई करा थ्री से, सिक्स आ रहा है, तो ये रिलेशन भी इसमें अप्लाई हो रहा है। इसी तरीके से सेम रिलेशन आपका नीचे वाले में भी अप्लाई हो रहा है, क्योंकि सत्ताईस में से चौदह घटाए, सत्ताईस में से चौदह घटा दिए तो कितना आ गया, तेरह आ गया, और तेरह को तीन से करा तो थर्टी नाइन आ जाएगा। तो सेम आपका यहाँ बनेगा। तो सोलह में से सात घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा, ठीक है। सोलह में से सात घटा दिए नौ आ गया, और नौ को तीन से गुना करा तो कितना आ गया, सत्ताईस। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट में हमारे पास है फाइव फाइव टू, यहाँ पर बॉक्स दे रखा है, इसका रिलेशन फाइंड करके हमें क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा रिलेशन इसमें अप्लाई होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है नीचे वाले नंबर तो हमें लग रहे हैं कि सारे बड़े हैं, फोर्टी थर्टी, तो हमें ये फाइंड करना है। तो रिलेशन जो हमारा मोस्टली इस तरीके से बनेगा, तो फाइव टू और एट, ठीक है, फाइव है, टू है और एट है। तो फोर्टी बनाना है मुझे, तो फोर्टी कैसे बनाऊंगा, पाँच को दो से गुना करा कितना आया, दस, और दस को आठ से गुना करा तो हमारा कितना आ गया, अस्सी। पाँच को दो से गुना करा और फिर गुना कर दिया आठ से, तो तीनों को गुना करने पे हमारा अस्सी आ रहा है। अस्सी का हाफ कर दूं, दो से डिवाइड कर दूं तो फोर्टी आ रहा है। सेम अगर मैं ऊपर वाले में सेकंड वाले में करूं, इसमें फाइव इंटू फोर इंटू थ्री, तो क्या इसमें अप्लाई होगा, बारह पंजे साठ, साठ का आधा किया तो हमारा तीस हो रहा है, इसमें भी रिलेशन अप्लाई हो रहा है, तो सेम रिलेशन हमारा इसमें भी अप्लाई होगा। तो क्या करेंगे, दो गुना एक गुना दस, ये होता है बीस, और बीस का आधा किया दो से डिवाइड करके तो कितना आंसर आएगा, दस आएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे हमारा आंसर क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा, ठीक है। तो ये थे मिसिंग नंबर वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.